मेडिटेशन क्या है? इस वीडियो को देखिए। इसमें आपको सड़क में तेजी से भागती हुई ट्रैफिक दिख रही है। इसको ऐसे देखिए कि सड़क आपका मन है और आपकी विभिन्न प्रकार की यादें, महत्वाकांक्षाएं, घटनाएं, चिंताएं, विचार, भावनाएं आपके मन के अंदर दौड़ती भागती ट्रैफिक है। अब सोचो कि ये विचारों की ट्रैफिक रुक जाती है और फिर जितनी विचारों की गाड़ियां हैं वे धीरे-धीरे गायब हो जाती हैं। तो ऐसी स्थिति मेडिटेशन का स्टेट है, मेडिटेटिव स्टेट है। अब आमतौर पर यह समझा जाता है कि एक जगह बैठकर आंखें बंद कर ध्यान करना मेडिटेशन है, पर मेडिटेशन बहुत वृहद है। ओशो बोलते हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तब वह मेडिटेटिव स्टेट में रहता है। ध्यान की अवस्था शुद्ध चेतना यानी प्योर कॉन्शसनेस की होती है, जहां कोई विचार नहीं होता है। इसका अर्थ है कि हम अपने विचार नहीं हैं, हम अपने विचारों से कहीं ज़्यादा हैं। मेडिटेशन एक ऐसी अवस्था है जहां यह जागरूकता होती है कि मैं अपना मन नहीं हूँ, मैं अपना विचार नहीं हूँ। मेडिटेशन हमें हमारी सच्चाई के प्रति जागरूक करता है। अब जब विचारों की ट्रैफिक रुक जाती है तो उस शांति में, उस मौन के स्थिर क्षण हमें हमारी आत्मा की शुद्धता और सत्यता से एक पारदर्शी तरीके से मिलन करवाती है, जहां आनंद है और मासूमियत भी है। वैसी स्थिति में हम ईश्वर से एक हो जाते हैं। यहाँ ओशो बोलते हैं कि मेडिटेशन वाली जागरूकता सोचने से नहीं बल्कि करने से आती है। उदाहरण के तौर पर अगर हम खाना खा रहे हैं तो अगर हम रोज़मर्रा तरीके से, मशीनी तरीके से खाना खाएंगे तो वो सिर्फ पेट में खाना ठूसने जैसी बात होती है और खाने का फ़ायदा नहीं होता है। पर अगर हम अवेयरनेस के साथ खाएंगे खाने के हर पल को महसूस करके खाएंगे तो हम ज़्यादा किसी भी हाल में नहीं खा पाएंगे और पेट में उतना ही जाएगा जितनी ज़रूरत है, और साथ में खाने की खुशी भी रहेगी और संतुष्टि भी रहेगी। मेडिटेशन और मोहब्बत। ओशो मोहब्बत और रिलेशनशिप में अंतर करते हैं। मोहब्बत एक नदी के समान है जिसका कोई अंत नहीं है। रिलेशनशिप में सीमाएं बंध जाती है, जबकि मोहब्बत की सीमाएं नहीं होती है। और हम दूसरों के प्रति प्यार की भावना तभी रख सकते हैं जब हम स्वयं से मोहब्बत करते हैं। जब तक हम खुद से मोहब्बत नहीं करेंगे, खुद के प्रति सकारात्मकता नहीं रखेंगे, तो हम दूसरों के प्रति भी प्रेम की भावना नहीं रख सकेंगे। क्या आप जब हंसते हैं तो क्या आप उसमें खुशी महसूस करते हैं या सिर्फ किसी मजाक में एक रिएक्शन की तरह हंस देते हैं? क्या आप जब खुश रहते हैं आप अपने दिल की धड़कन को महसूस करते हैं? और जब आप स्वयं के साथ इस प्रेम का संबंध, इस खुशी का संबंध जब आप रखोगे, तभी आप दूसरों को भी महसूस कर पाओगे, तभी आप दूसरों से भी मोहब्बत करने के लायक बन पाओगे। और मोहब्बत की यह भावना, यह चेतना स्वयं में एक मेडिटेशन का रूप धारण कर लेती है। तीसरा है क्रोध पर मेडिटेशन। क्रोध एक ऐसी दशा है जिसमें व्यक्ति की बुद्धि बंद हो जाती है और ज़्यादातर परिस्थितियों में उसका क्रोध एक मैकेनिकल आदत बन गई होती है। अब अलग-अलग व्यक्तियों के क्रोध को मूर्त रूप देने का तरीका भी अलग-अलग होता है। कुछ सामने मुंह पर बोल देते हैं, कुछ लोग चुप हो जाते हैं और बात करना बंद कर देते हैं। दोनों ही दशा हानिकारक है। एक में तो रिश्ते खराब हो जाते हैं और चुप हो जाओ तो खुद में ही व्यक्ति घुट घुट कर शरीर में उसका हानिकारक प्रभाव पड़ने लगता है। क्रोध पर मेडिटेशन सुनकर थोड़ा आश्चर्य होता है, क्योंकि मेडिटेशन को हमेशा शांति और आनंद की स्थिति से जोड़ा जाता है, पर मेडिटेशन का क्रोध पर बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ता है।
जब क्रोध आए तो एक दर्शक बन जाओ और क्रोध का संदेश सुनो। एक दर्शक के रूप में आप पाएंगे कि आप क्रोध नहीं है, आप स्वयं में क्रोध नहीं है, बल्कि क्रोध के दृष्टा है, एक एक्सटर्नल ऑब्जर्वर। क्रोध एक बाहरी ताकत है जिसके सामने आप विवश हो जाते हैं। क्रोध आपके बाहर है, इसे पहचानो और तोड़ो। जब आप क्रोध को ऑब्जर्व करोगे तो इसकी ताकत टूट जाएगी। अगर आप इस वीडियो के शुरुआत का सड़क याद करोगे तो क्रोध भी एक तरह की गाड़ी है जो उस सड़क पर बेतहाशा दौड़ रही है। आपको केवल ऑब्जर्व करके उस क्रोध की गाड़ी को रोकना है। क्रोध को कैसे हैंडल करना है, यहाँ पर हम पश्चिमी तरीके और ओशो के तरीके में फ़र्क देख सकते हैं। जैसे लुइस हे, जो हीलिंग के क्षेत्र में एक प्रसिद्ध नाम है, उनके अनुसार क्षमा के अलावा अपना गुस्सा उतारने के लिए वह कहती है कि हम तकिए पर चिल्ला सकते हैं, बिस्तर को पीट सकते हैं, तकिए पर लात मार सकते हैं या बैग पर मुक्का मार सकते हैं। पर इस तरह का कार्य करने से मुझे लगता है कि गुस्से की स्थिति शांत करने की जगह क्रोध का व्यवहार एक आदत भी बन सकती है। ओशो का तरीका काफ़ी बेहतर है। जब हम क्रोध को गाड़ी की तरह ऑब्जर्व करते हैं तो हम खुद ही क्रोध से डिसआइडेंटिफाई कर लेते हैं, क्रोध से अलग हो जाते हैं और रेगुलर मेडिटेशन से हम अपने व्यवहार में सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं और अपने मन में और जीवन में शांति ला सकते हैं। जीवन का संतुलन। हम हमेशा कहते हैं कि जीवन में बैलेंस बनाकर रखना चाहिए, पर बैलेंस का मिडिल पॉइंट एक रस्सी पर चलने जैसा है। आपको दाएं बाएं हिलकर ही आप बैलेंस की स्थिति बना सकते हो। असली जीवन पॉजिटिव और नेगेटिव का टेंशन है, एक तरह का सम्मिश्रण। जैसे दिन के साथ रात है, गर्मी के साथ सर्दी है, खुशियों के साथ दुख है, गुलाब के साथ कांटे हैं, वैसे ही जीवन में हमारी स्थिति ध्रुवों के बीच में चलती है। एकदम मिडिल पॉइंट कंप्लीट बैलेंस कभी नहीं रहता। जिसे हम बैलेंस कहते हैं वह हमारे जीवन के सब अनुभवों का परिणाम है। हम पूर्ण तभी बनते हैं जब हम सब तरह के सकारात्मक और नकारात्मक अनुभवों से गुजरते हैं और उसके बाद हम सब रोशनी और अंधकार के परे हो जाते हैं और स्वयं में शांति का अनुभव करते हैं। अगर आपके मन में शांति का अनुभव नहीं है तो आप अभी भी जीवन की भूल भुलैया में फंसे हुए हैं और इसका समाधान यही है कि हम सकारात्मक परिस्थितियों के साथ नकारात्मक परिस्थितियों को भी स्वीकार करें, क्योंकि जीवन की कोई भी परिस्थिति स्थायी नहीं होती है और वो एक समय आता है जब वैसी परिस्थितियां बदलती है। पांचवा है, अपने हृदय को खोलो। इसमें ओशो रिलेशंस की बात करते हैं, जो जीवन का अभिन्न हिस्सा है, पर उनके साथ हम बिना मनमुटाव के, बिना लड़े नहीं रह सकते। जैसे पार्टनर लोग आपस में लड़ते हैं, व्यक्ति खुद सोचता है कि वह सच्चा और अच्छा है और सामने वाला उसको दानव का दर्जा दे रहा है, उसको खराब बोल रहा है। तो यहाँ पर ओशो बोलते हैं कि अपना हृदय खोलो और इसके लिए उन्होंने जो मेडिटेशन सुझाया है उसके अनुसार जब सांस लो तो यह सोचो कि हृदय में जो फूल है उसकी पंखुड़ियाँ खुल रही है। इस प्रक्रिया से वो हार्ट चक्र को खोलने की बात करते हैं। जब आपका हृदय खुलेगा तभी आप मोहब्बत के सच्चे स्वरूप को जान पाओगे और साथ में आप स्वयं को भी ज़्यादा अच्छी तरह से समझ पाओगे और इससे आपके जीवन में एक नए सौहार्द का आगमन होगा। ओशो कहते हैं कि दिमाग कायर है, जितना सोचोगे उतनी नकारात्मकता और उतनी नकारात्मक सोच आपके अंदर पनपेगी, जबकि दिल में दिलेरी रहती है। जीवन को दिल की नज़रों से देखना चाहिए, सहृदयता से देखना चाहिए। छठवां है, जीवन को दिलेरी से जियो। हम अगर जीवन के एक रूटीन या दिनचर्या से बंध जाते हैं तो कुछ समय बाद वह हमारा फैमिलियर जोन या कंफर्ट जोन बन जाता है। कंफर्ट जोन में एक तरह से हम जीते जी मर जाते हैं। हम स्वयं ही अपने विकास में रोड़ा बन जाते हैं। अपने जीवन को छोटा मत करो, अपने जीवन का दायरा बढ़ाओ। और यह तभी संभव है जब आप रिस्क लोगे और जीवन के अपने हर पल को महत्वपूर्ण बनाओगे। ओशो के अनुसार जोखिम लेना वास्तव में जीवित रहने की एकमात्र गारंटी है। सातवां है मन को देखना। दिमाग में कोई ऑफ स्विच नहीं है। होता तो शायद अच्छा होता कि स्विच ऑफ किया और दिमाग में शांति छा गई, पर ऐसा नहीं होता है। जैसा इस वीडियो के शुरुआत में बताया, दिमाग विचारों और भावनाओं का ट्रैफिक है और मेडिटेशन से इस ट्रैफिक को हम रोक सकते हैं। पर अगर हम दिमाग से लड़ना चाहेंगे, अपने दिमाग से संघर्ष करना चाहेंगे, दिमाग को कंट्रोल करना चाहेंगे, तो दिमाग और सशक्त बनता रहेगा। दिमाग को शांत करने का एक ही तरीका है, वो ये है कि दिमाग में जो चल रहा है, जो विचार चल रहे हैं, उसका साक्षी बनो। आप महसूस करोगे जब जब दिमाग में अंतराल आता है, गैप आता है, वहाँ पर शांति, प्रेम और आनंद की अनुभूति होती है। आप ऐसा करते रहोगे तो दिमाग के अंदर विचार और भावनाओं की यातायात अपने आप थम जाएगी और हर दिन के मेडिटेशन से दिमाग के अंदर ये यातायात और सड़कें सब गायब हो जाएगी और आपको इसमें शांति और सुख की अनुभूति होगी, जिसके लिए परमानंद और निर्वाणा शब्द का भी प्रयोग किया जाता है। इस प्रस्तुति को देखने के लिए धन्यवाद।